मायरा हर्ष सुबह सुबह ब्रश करने में लगे हुए हैं। मायरा जल्दी जल्दी हम दोनों ब्रश कर लेते हैं क्योंकि आज मम्मी मैगी बनाने वाली है। अगर ब्रश नहीं करेंगे तो मम्मी खाने के लिए नहीं देंगी। हाँ भैया, इसलिए आज सुबह सुबह ब्रश कर रहे हैं क्योंकि आज मैगी खाना है। मायरा मैंने तो ब्रश कर लिया, अब जल्दी से मुंह धो लेता हूँ। हाँ भैया, मैंने भी ब्रश कर लिया, अब अपना ब्रश जल्दी से धो लेती हूँ और मुंह भी धो लेती हूँ। पहले पानी छूकर देखता हूँ ठंडा है कि गर्म है। अरे बाप रे, पानी तो बहुत ही ज्यादा ठंडा है, लगता है मैं मुंह नहीं धो पाऊंगा। मायरा पहले तुम ही जाकर मुंह धो लो, मुझसे अभी नहीं होगा, पानी बहुत ही ज्यादा ठंडा है। मैं मम्मी को कहता हूँ गर्म पानी लाने के लिए। पर हर्ष भैया, मम्मी तो गर्म पानी लेकर आई थी, शायद मम्मी इस बाल्टी में रख दी है। अच्छा मैं अभी छू कर देखती हूँ। अरे वाह भैया, बाल्टी में का पानी गर्म है, चलिए इसी पानी से मुंह धोते हैं। उधर मायरा हर्ष मुंह धोने में बिजी है, तब तक ये पप्पी भी मायरा हर्ष की ओर जाने लगता है। ये पप्पी पानी की ओर जा रहा है। अरे ये क्या, पप्पी तो टब में गिर गया है। पप्पी ठंडे पानी में गिर गया है और बहुत ही ज्यादा चिल्ला रहा है। अरे अरे ये पप्पी कैसे पानी में चला गया? भैया जल्दी से इसे निकालिए वरना ये मर जाएगा, पानी बहुत ही ज्यादा ठंडा है। अरे ये पप्पी तो बहुत ही ज्यादा बदमाश है, उसे बोला था वहीं पर रहने के लिए, लेकिन ये तो यहाँ पर आ गया। हट मायरा जल्दी से, मैं उसे निकालता हूँ। मायरा हर्ष की आवाज सुनकर कार्तिक बाथरूम से बाहर निकलकर देखने लगता है। अरे मायरा हर्ष, तुम दोनों क्या कर रहे हो? तुम दोनों ब्रश कर लिए हो क्या? अरे पानी में पप्पी, अरे तुम दोनों इतनी ठंड में पप्पी को मारना चाहते हो क्या? देखो कितना कांप रहा है, जल्दी से उसे बाहर निकालो मायरा हर्ष, ये नहलाने का टाइम नहीं है, जल्दी पप्पी को बाहर निकालो हर्ष। कार्तिक इतना कहकर बाथरूम में चला जाता है। और इधर गीता अभी भी सो रही है। अरे लगता है मैं बहुत देर तक सोई रह गई। सुबह सुबह मायरा हर्ष कहाँ चले गए? अरे मुझे याद आया, आज उन दोनों के लिए तो मैगी भी बनाना है। कहीं मायरा हर्ष ब्रश करने तो नहीं चले गए? चलो अच्छी बात है, वो जल्दी ही ब्रश कर लेंगे, वरना मुझे बहुत ही कहना पड़ता है ब्रश करने के लिए, तब जाकर मायरा हर्ष ब्रश करते हैं। चलो अच्छा है कि आज खुद से ही ब्रश करने चले गए। मायरा बहुत ही मुश्किलों से इस पप्पी को बाहर निकाला हूँ, चलो अब जल्दी से इसे घर लेकर चलते हैं वरना ये मर जाएगा। हाँ भैया चलिए जल्दी। मम्मी मम्मी जल्दी से इस पप्पी को कंबल ओढ़ा दीजिए, देखिए कितना कांप रहा है।
अरे मायरा हर्ष, क्या जरूरत थी इतनी ठंड में इस पप्पी को नहलाने की? देखो कितना कांप रहा है, तुम दोनों कभी सुधरने वाले नहीं हो। जब धूप निकलता तब इसे नहला देते। मम्मी मैं नहीं नहलाया हूँ, ये खुद पानी में गिर गया। हाँ मम्मी, हम दोनों ब्रश कर रहे थे तभी ये पप्पी टब में जाकर गिर गया, हम दोनों ने इसे नहीं गिराया है। अच्छा हर्ष, बातें छोड़ो, लाओ जल्दी से इस पप्पी को कंबल से ढक देती हूँ। दो जल्दी हर्ष। अरे राधा मौसी तो मार्केट गई थी मैगी लाने, लेकिन अभी तक नहीं आई। अच्छा आती ही होंगी। अच्छा मायरा हर्ष, तुम दोनों भी जाकर कंबल में बैठ जाओ, मैं मैगी बनाने की तैयारी करती हूँ। चलिए हर्ष भैया, हम दोनों कंबल में बैठकर देखते हैं मम्मी मैगी बनाएंगी। मैं जल्दी से चली जाती हूँ। आज तो मैं बहुत ही ज़्यादा मैगी खाऊंगी। <laughs> मम्मी आज आप बहुत ही ज़्यादा मैगी बनाइएगा। हाँ हर्ष, मैं ज़्यादा मैगी ही बनाऊंगी, पहले तुम जाकर कंबल में बैठो। ठीक है मम्मी, मैं अभी जाता हूँ। तब तक मैं ये सारे मटर के छिलके उतार लेती हूँ। अरे इतने सारे मटर है, छिलके उतारने में तो बहुत ही समय लग जाएगा। मम्मी अभी सो रही है। अच्छा मम्मी को सोने ही देती हूँ। पता नहीं कार्तिक जी कहाँ रह गए, वो आते तो थोड़ा हेल्प कर देते। चलो मैं फ्रेश तो हो गया हूँ, अब जल्दी से घर चला जाता हूँ। अरे ये मायरा हर्ष तो अपना ब्रश यहीं पर छोड़कर चले गए हैं। अच्छा मैं ब्रश को संभाल कर रख देता हूँ। कार्तिक मायरा हर्ष के ब्रश को संभाल कर रखने जा रहे हैं। चलो अब जल्दी से संभाल कर रख देता हूँ। अरे गीता, राधा मौसी अभी तक नहीं आई क्या? बहुत ही देर हो गया। आपको बोले थे मार्केट जाने के लिए, तो आप फ्रेश होने चले गए। अरे गीता चिंता मत करो, बाहर बहुत ही ज़्यादा फॉग है, इसलिए राधा मौसी धीरे धीरे स्कूटी चलाकर आ ही रही होंगी। अरे गीता मैंने कहा तो था फ्रेश होकर चला जाऊंगा, लेकिन मौसी नहीं मानी। अच्छा वो आती ही होंगी। अच्छा ठीक है कार्तिक जी, मटर के छिलके उतारने में तब तक मेरी मदद कीजिए। अच्छा ठीक है गीता, मैं भी मटर के छिलके उतारने में तुम्हारी मदद करता हूँ। इधर गीता कार्तिक मिलकर मटर के छिलके उतार रहे हैं, तब तक उधर से राधा भी आ जाती है। इधर राधा बहुत सारे मैगी के पैकेट्स लेकर स्कूटी से आ रही है। अरे राधा मौसी आ गई। अरे गीता क्या बताए, रास्ते में स्कूटी पंचर हो गया था, इसलिए उसे बनवाने में काफी समय लग गया।
अरे गीता, लेकिन ज़्यादा देर थोड़ी ना हुई है, अब चलो हम लोग मिलकर मैगी बनाते हैं। ये देखो गीता, इतने सारे मैगी के पैकेट्स लेके आए हैं, आज ये सारे बना लेंगे। पर राधा मौसी, इतने सारे मैगी बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। अरे नहीं नहीं गीता, ज़्यादा नहीं होगा, हम सभी मिलकर खा लेंगे। अच्छा गीता, मैं सभी के लिए जाकर आग जला देता हूँ, सभी बैठकर ताप लेंगे। मम्मी आप पूरा मैगी बनाएंगी, बिल्कुल भी छुपा कर नहीं रखेंगी। हाँ मम्मी, आप पिछली बार बहुत ही कम मैगी बनाए थे, लेकिन इस बार नहीं मम्मी। हाँ ठीक है मायरा हर्ष, इस बार तुम दोनों को प्लेट भरकर ही दूंगी। ये मायरा हर्ष हमेशा मैगी खाने के लिए जिद करते रहते हैं, <laughs> पता नहीं इन दोनों को कितना अच्छा लगता है। <laughs> अच्छा गीता, तब तक तुम मैगी बनाओ, तब तक मैं ये सारे मटर के छिलके कूड़ेदान में डालकर आती हूँ। राधा जा रही है मटर के छिलके कूड़ेदान में डालने। अच्छा मैं घर में से एक बड़ा सा बर्तन लेकर आती हूँ जिसमें मैगी बन सके। मम्मी आप अभी तक सो रही हैं, देखिए दिन के नौ बज गए हैं, अब तो उठ जाइए मम्मी। मायरा हर्ष तो आज बहुत ही जल्दी फ्रेश हो गए हैं। क्या गीता, नौ बज गए हैं, इस ठंडी में तो टाइम का पता ही नहीं चलता है। अच्छा मैं जल्दी से उठ जाती हूँ। अच्छा मम्मी, आप जल्दी से जाकर आग ताप लीजिए, कार्तिक जी उधर आग जलाए हुए हैं, तब तक मैं सभी के लिए मैगी बना देती हूँ। अरे गीता, इतनी सुबह सुबह मैगी बना रही हो, फिर खाना कब बनेगा? वो मम्मी मायरा हर्ष बहुत ही ज़्यादा जिद कर रहे थे, इसलिए सबसे पहले मैगी ही बना रहे हैं, उसके बाद खाना बना लेंगे। अच्छा गीता, फिर ठीक है, मैं जाती हूँ। अब मैं एक बड़ा सा बर्तन लेकर चली जाती हूँ। चलो बच्चों, तुम दोनों भी चलकर आग ताप लो, देखो कार्तिक जी वहाँ पर आग जलाए हुए हैं। ठीक है नानी माँ, चलिए चलते हैं। चल मायरा जल्दी चल, इस पप्पी को भी साथ में लेकर चलते हैं, ये भी आग ताप लेगा। पर भैया कहीं ऐसा ना हो ये पप्पी आग में ही कूद जाए। अरे मायरा इतना भी पागल नहीं है कि इसे पता नहीं है आग में कूदने से ये जल जाएगा।
दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली कहानी में। Thanks for watching this video.